प्रभु चरणों में वंदन करते हुए मैं प्रशांत सोलंकी स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने परिवार Vocab Wonders पे। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत शानदार होंगे, बहुत बेहतरीन ढंग से पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। आज ये हमारी Vocab Wonders पे पचासवीं क्लास है और सबसे पहले मैं आप सभी लोगों का धन्यवाद बोलना चाहूँगा, शुक्रिया अदा बोलना चाहूँगा कि आप सभी लोगों के साथ की वजह से ही ये पचासवीं क्लास में ले पा रहा हूँ। आप सभी लोगों ने शुरुआत से लेके अंत तक, मतलब अब तक मेरा बड़ा ज़बरदस्त तरीके से साथ दिया है। Vocab Wonders परिवार को हमने शुरू करा था इस टारगेट के साथ में कि vocabulary को लेके जितने इनोवेटिव आइडियाज़ मेरे माइंड में आते हैं, इतनी सारी चीज़ें मेरे दिमाग में चल रही होती हैं, उन सभी आइडियाज़ को आप तक पहुंचाएं। इस दौरान हमने बहुत ज़बरदस्त तरीके से Vocab Wonders पे शॉर्ट्स के माध्यम से, लॉन्ग वीडियोस के माध्यम से हर तरीके से आपको क्वालिटी कंटेंट देने का प्रयास किया है और उसी प्रयास में मैं आज भी प्रयासरत हूँ। इसके अलावा मैं भगवान के चरणों को छू के भी वंदन करना चाहूँगा कि भगवान की दया से ही सब कुछ है, हम हैं, आप हैं, सब हैं, सब कुछ भगवान ईश्वर की मर्जी से ही है, सब कुछ उन्हीं की वजह से है। तो आप सभी लोगों का तहे दिल से धन्यवाद। बस मैं यही चाहूँगा कि इसी सपोर्ट को आप इसी तरह से बनाए रखें और आगे भी इसी तरीके से हमारे साथ जुड़े रहें। आप सभी लोगों को जान के बड़ा हर्ष होगा, बड़ी खुशी होगी कि हमारी तरफ से एक नया इनिशिएटिव हम और शुरू कर रहे हैं और वो इनिशिएटिव क्या है मैं आपको जस्ट एक बार दिखाना चाहूँगा, बताना चाहूँगा कि हमने एक नई चीज़ जो है वो क्या स्टार्ट की है। तो भाई सबसे पहले हमने एक चीज़ स्टार्ट की है जो कि कल से आपको क्लास मिलेगी, ग्यारह दिन ग्यारह सेट्स। अब की बार पचास पार, यानी कि पचास का जो आंकड़ा है वो आप छू लोगे अब की बार हंड्रेड एंड वन परसेंट, और बहुत ज़बरदस्त तरीके से आपके इंग्लिश में मार्क्स आने वाले हैं, क्योंकि हमारा एक यूट्यूब चैनल है प्रशांत सोलंकी इंग्लिश। उस यूट्यूब चैनल को जैसे ही मैं एक बार यूट्यूब चैनल को भी आपको ओपन करके दिखा देता हूं दोस्त, खोल के दिखा देता हूं कि कहां पे है वो चैनल। तो जैसे ही आप यूट्यूब पे जाते हो भाई, यूट्यूब आप ओपन करोगे, यूट्यूब पे ओपन करते ही आप सभी लोगों को सर्च बॉक्स में जाना है। सर्च बॉक्स में आपको जस्ट क्या लिखना है, जस्ट लिखना है आपको प्रशांत सोलंकी इंग्लिश, ठीक है, प्रशांत सोलंकी इंग्लिश। तो यहाँ पे आपको ये चैनल दिख जाएगा। इस चैनल पे आप देखोगे लगभग साठ हज़ार के करीब लोग हैं जुड़े हुए। इस चैनल पे ही अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि इस चैनल पे आने वाली है वो वीडियो जो मैंने आपको दिखाई, यानी कि इस चैनल पे आने वाली है ये वाली क्लास जिसको हम बार बार कह रहे हैं ग्यारह दिन ग्यारह सेट्स, और बड़े ज़बरदस्त तरीके से इनको कराने वाले हैं। इसके अलावा आज दोपहर दो बजे आपकी रैंकर्स गुरुकुल पे हम स्टार्ट कर रहे हैं सोलह दिन सोलह मैराथन, जिसके अंदर बड़े ज़बरदस्त तरीके से सीपीओ को लेके टारगेट करके हम बहुत सारे अच्छे तरीके से आपकी तैयारी करने वाले हैं। तो आप पाओगे कि लगभग तीन क्लासेस अब आपको यूट्यूब पे मेरी दिखाई दे रही होंगी, एक आपकी ग्यारह दिन ग्यारह सेट के अंदर, एक आपकी सोलह दिन सोलह मैराथन रैंकर्स गुरुकुल पे, और एक आपकी Vocab Wonders पे जो रेगुलर क्लास चलती है वही। इसके अलावा शॉर्ट्स के माध्यम से जो कंटेंट आपको दिया जा रहा था वो भी मिलता रहेगा।
बीच में हमने कुछ दिन छुट्टी रखी, होली पे हम इधर उधर गए, लेकिन अब आपके लिए फिर से वापस हैं और बहुत मेहनत से और जैसे हमेशा काम करते आए हैं वैसे काम करने के लिए तैयार हैं। तो भाई शुरुआत करेंगे अब टाइम ना निकालते हुए जल्दी से आज की क्लास की। और आज से जैसे कि मैंने आपसे कहा था, थोड़ी सी एक्सटेंडेड बड़ी बड़ी लंबी लंबी क्लासेस हमारी होंगी। तो क्लास नंबर पचास है, तो पचासवीं क्लास से हम शुरुआत कर रहे हैं बड़ी क्लासेस की। तो ये हमारा वीओडी बैच है, एज यूजुअल आपको पता ही है इसके बारे में। और ये आरजी विक्रमजीत ऐप पे अवेलेबल है, बड़ा बेहतरीन सा, बड़ा अच्छा सा बैच है। शुरुआत करेंगे आज की क्लास का जो पहला वर्ड है वो है टेनेसियस। कैसे याद रखेंगे, क्या होता है मीनिंग? टेनेसियस का मतलब क्या होता है? देखो टेन से मतलब है दस, और एस आपने एक वर्ड सुना होगा एस। एस का मतलब होता है दोस्त इक्का। इक्का जो कार्ड्स जब खेलते हैं तो एस का मतलब क्या होता है? इक्का। तो जिस आदमी के पास में दस इक्के हों, टेन एसियस, जिसके पास में दस एस हों यानी दस इक्के हों, ताश में तो चार ही होते हैं, अगर आपके पास में दस दस इक्के हैं, आप अपनी चीजों को लेकर दृढ़ रहोगे, आप अपनी चीजों पर अड़िग रहोगे, आप पीछे नहीं हटोगे, क्योंकि आपके पास में दस इक्के हैं। तो टेनेसियस का मतलब वही होता है अनविलिंग टू एक्सेप्ट डिफीट, हार मानने को तैयार नहीं है। क्यों? क्योंकि उसके पास में है दस दस इक्के, टेनेसियस। सो टेनेसियस को आप इस तरीके से याद रख सकते हैं, टेन एस यानी जिसके पास होंगे वह दृढ़ तो होगा ही, वह एकदम दृढ़ रहेगा, अड़िग रहेगा, अपनी चीजों से पीछे नहीं हटेगा। ठीक है, सो टेनेसियस, टेनेसियस याद रखेंगे भाई, टेनेसियस याद रखोगे। आगे देखेंगे अगला जो इसके सिनोनिम antonyms की अगर हम बात करते हैं तो एक वर्ड है यील्डिंग। यील्डिंग का मतलब होता है हार मानने वाला, जो यील्ड कर जाए। बहुत बार वर्ड पढ़ाया तो ज्यादा ट्रिक में नहीं जाऊंगा। यील्ड करने का मतलब है झुक जाना, यील्ड करने का मतलब है झुक जाना, जो यील्ड कर गया इसका मतलब है झुक गया। सबमिसिव, जो सबके सामने मिस कर जाए यानी कि जो सबके सामने झुक जाए। सबमिसिव है यानी कि एक तरीके से नौकर टाइप का है, उस एक तरी, एक तरीके से ऐसा पर्सन है जो कि हर किसी के आगे झुक जाता है, हर किसी के सामने अधीन हो जाता है, वही कहलाता है सबमिसिव। एक है आपका कंप्लाइंग, एक ऐसा पर्सन जो हर चीज को लेके कंप्लाई करता है, पालन करता है, हर, हर किसी का पालन कर रहा है, वो अपनी चीजें नहीं मनवा रहा है, हर दूसरे आदमी की बात का पालन कर रहा है। और एक है प्लाइंट। प्लाइंट का मतलब है जिसको मोड़ा जा सकता है, जो लचीला होता है, तो उसको प्लाइंट बोल देते हैं। तो ये सारे शब्द आपको याद रखने हैं इसके एंटोनिम में। अगला जो आपका वर्ड है पैसिफाई। देखो पैसिफाई को आप आसानी से याद रख सकते हैं। किसी चीज को अगर आप पैसिफिक ओशियन यानी प्रशांत महासागर में डाल देते हैं, आपको पता ही है पैसिफिक, अगर पैसिफिक को हम देखें तो पैसिफिक का हिंदी में मीनिंग क्या होता है भाई? प्रशांत, जो कि मेरा खुद का नाम है, ठीक है। और प्रशांत में आपको क्या दिखाई दे रहा है? शांत। तो पैसिफिक में तो खुद से शांत है, तो पैसिफाई करने का मतलब भी होता है किसी को शांत करना। पैसिफिक का मतलब बेसिकली शांत करना ही हो जाएगा। तो पैसिफिक, पैसिफाई, पैसिफिक, पैसिफाई यानी कि शांत करना। To make somebody who is angry और अपसेट टू बी काम और क्वाइट। सो पैसिफिक आपका ओशियन होता है, जिसका मतलब क्या होता है? प्रशांत महासागर। और प्रशांत अगर हम कह ही रहे हैं, इसका मतलब ही क्या है? जिसमें खुद से शांत छुपा है, जिसके अंदर ही शांत छुपा है। आगे देखेंगे इसके एंटोनिम देखेंगे, इरिटेट करना, एक तरफ तो शांत कर रहे थे, यहाँ पे इरिटेट कर रहे हैं, एंटोनिम हो गया। एग्रावेट करना, किसी चीज को और भड़का देना, किसी चीज को और खराब कर देना, एग्रावेट करना होता है। इनरेज करना, इनरेज का मतलब होता है गुस्सा दिलाना, किसी को गुस्से में ले आए, इनरेज कर दिया। एग्जैस्परेट करना, एग्जैस्परेट का मतलब भी क्या होता है, किसी को उत्तेजित करना, किसी को भड़काना, एग्जैस्परेट, एग्जैस्परेट। देखो इन रेज को कैसे याद रखो कि रेज का मतलब ही होता है गुस्सा, रेज का मतलब क्या होता है, गुस्सा। तो रेज अगर गुस्सा है तो इन रेज का मतलब क्या हो जाता है, गुस्सा दिलाना। इन रेज का मीनिंग क्या हो जाता है, गुस्सा दिलाना। तो गुस्सा होता है रेज, इन रेज मतलब गुस्सा दिलाना। एग्जैस्परेट का मतलब है किसी को इरिटेट करना। अब कैसे याद रखेंगे, एक्स है, अब देखो थोड़ा नेगेटिव सा वर्ड बनता है, अगर इसको पूरे वर्ड को एक बार फिर से डिकोड करूं मैं आपके सामने तो आपको क्या दिखेगा। एक तो इसमें एक्स, जो आपकी एक्स है, एज, एज यानी जैसे, पर एज पर का मतलब है जिस प्रकार, और वो क्या मांग रही है, रेट मांग रही है। भाई साहब उसके पास में आपकी कुछ फोटोज वीडियोज हैं और आपकी एक्स जो है वो क्या मांग रही है, रेट मांग रही है। एक्स क्या मांग रही है, रेट, यानी कि अपने हिसाब से रेट मांग रही है। भाई अगर वो फोटोज वीडियोज डिलीट करवाने हैं तो पैसे दो, ठीक है, और पैसे दो, इससे आप कह सकते हैं किसी को एग्जैस्परेट कर रही है, यानी कि वो उकसा रही है, ठीक है, आपको क्या कर रही है, उकसा रही है, तो उकसाना इसका सही आंसर हो जाएगा, उकसाना, एग्जैस्परेट करना, उकसाना, एग्जैस्परेट करना यानी कि उकसाना। एक वर्ड दे रखा प्रोवोक करना, प्रोवोक का मतलब भी क्या होता है, अगेन उकसाना, प्रोवोक यानी कि उकसाना, ठीक है। देखो वेक वर्ड आपने सुना होगा, वेक का मतलब होता है जगाना, वेक की सेकंड फॉर्म होती है वोक, हालाँकि वहां पे डब्ल्यू वाला वोक है, ये आपका ये वी लिख रखा है यहाँ पे, ठीक है। अवेक हो गया, वोक हो गया, तो प्रवोक यानी प्रो लेवल पे वोक कर देना, यानी कि उकसा दिया, इतने ढंग से जगा दिया कि एकदम उकसा ही दिया, तो प्रोवोक करना है ना। आगे देखेंगे, अगला आपका वर्ड है वल्नरेबल। मैंने इसको पहले भी आपको ट्रिक से याद करवाया, बल न रे बल, तेरे अंदर बिल्कुल बल नहीं है रे, बल नहीं है रे, यानी तू बहुत नाजुक है रे, बल न रे बल, तेरे अंदर न बल है रे, तो बेसिकली तू क्या है, नाजुक, इजी टू हार्म, हर्ट, आसानी से योग्य है, तो असुरक्षित है, तुझे कोई भी नुकसान पहुंचाता है, यानी कि बल न रे बल, तेरे अंदर न बल है न रे बल है, कुछ भी नहीं है, बिल्कुल बल नहीं है रे, बल न रे बल, ठीक है, ऐसे करके याद रख लेंगे भाई इसको। एंटोनिम क्या हो जाएगा भाई, वल्नरेबल का मतलब क्या है, जो असुरक्षित है, जिसको आसानी से नुकसान पहुंचाया जा सकता है, जिसको डैमेज करा जा सकता है। एंटोनिम क्या बनेंगे, सेफ गार्डेड, जिसको सेफ कर रखा है, गार्ड, गार्ड यानी कि सिक्योरिटी लगा के, तो सेफ गार्डेड है। इनविंसिबल, जिसको जीता नहीं जा सकता, अजेय है, उसको कोई नहीं हरा सकता।
इनवल्नरेबल, तो वल्नरेबल के आगे ही इन लगा रखा है तो ये भी हो जाएगा। सिक्योर्ड, जो सिक्योर है एकदम, जिसको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, सिक्योर है, यहाँ से भी याद रख सकते हैं। अगला जो आपका वर्ड है दैट इज विलिंग, और विलिंग का मतलब क्या होता है भाई, किसी काम को करने के लिए जो अपने तरफ से इच्छुक है, जो विलिंग है, वो कहता है भाई मैं ये कर लूंगा। सो विलिंग, विलिंग का मतलब है किसी चीज को करने के लिए इच्छुक, तो विलिंग। तो रेडी और ईगर टू डू समथिंग, उत्सुक किसी चीज को लेके, इच्छुक किसी चीज को लेके, या फिर कहें तैयार किसी चीज को लेके, तो रेडी रहना, विलिंग रहना। सो विलिंग आपका ये हो जाएगा। सो विलिंग बहुत सिंपल वर्ड है, इसके लिए कोई ट्रिक वगैरह की जरूरत नहीं है। एंटोनिम देखेंगे, अनविलिंग, अन लगा के इसका एंटोनिम बन गया। लोथ का मतलब होता है घृणा करना। देखो भाई बहुत सिंपल सी बात है, एक शब्द समझो, विलिंग का मतलब है किसी काम को आप करना चाहते हैं, आपकी इच्छा है, और लोथ का मतलब है नफरत है, तो लोथ उसका एंटोनिम हो जाएगा। बाकी अगला आपका वर्ड बन जाएगा एवर्स। एवर्स का मतलब क्या हो जाएगा, विरोधी। एवर्स का मतलब क्या हो जाएगा, विरोधी। तो जो किसी के अगेंस्ट है एकदम, विलिंग का मतलब है पक्ष में है, एवर्स का मतलब अपोजिट में। डिसइंक्लाइंड, जो किसी चीज को करने के लिए मतलब इच्छुक नहीं है, उसका झुकाव उस तरफ नहीं है, वो करना नहीं चाहता, डिसइंक्लाइंड। एक है आपका रिलक्टेंट, और रिलक्टेंट का मतलब क्या होता है, किसी काम को करने के लिए अनिच्छुक, जो असंतुष्ट है, जो कि कुछ नहीं करना चाहता, वही है भाई आपका रिलक्टेंट। आगे देखेंगे, अगला आपका वर्ड है फिगरेटिव। फिगरेटिव का मतलब क्या होता है, देखो कोई भी वर्ड अगर होता है आपका, उसके दो प्रकार के मीनिंग हो सकते हैं, एक होता है लिटरल मीनिंग, एक होता है फिगरेटिव। लिटरल का मतलब है जो उसका एग्जैक्ट मीनिंग है, और फिगरेटिव का मतलब है जो फिगर्स के मदद से है, या फिर जो अज्यूम्ड है, अज्यूम जिस चीज को हम करते हैं। तो फिगरेटिव आप कह सकते हैं किसी चीज को समझाना फिगर वगैरह की मदद से, रिप्रेजेंटिंग बाय अ फिगर, यानी डायरेक्ट नहीं है, अज्यूम्ड है, वो चित्र से संबंधित है, प्रतीक के रूप में है, सीधे सीधे नहीं है। किसी चीज का फिगर है यानी कि वो रियल नहीं है, सिर्फ फिगर के माध्यम से है, ठीक है। तो फिगर के माध्यम से रियल नहीं है, ठीक है। तो आप कह सकते हैं फिगर की हेल्प से समझाना अट्रैक्टिव होता है, तो किसी चीज का जस्ट फिगर है। तो दोबारा से समझेंगे फिगरेटिव का मीनिंग क्या होता है, जो रियल ना हो बेसिकली, जो प्रतीकात्मक हो, जो प्रतीक के रूप में हो, असल में ना हो। एक होता है लिटरल जो एक्चुअल में है, एक होता है फिगरेटिव जो एक्चुअल में नहीं है, ठीक है, बस वो मान लिया जाता है। तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा, देखो लिटरल हो गया सबसे पहले, शाब्दिक, जिस चीज के लिए शब्द है, फिगर नहीं, फिगर आपका अज्यूम्ड है, शाब्दिक आपका शब्द है, प्रॉपर शब्द है उसके लिए, ठीक है। आगे देखेंगे एक्चुअल, एक्चुअल का मतलब वास्तविक हो गया भाई, कोई चीज जो वास्तव में है।
फैक्चुअल जिसके लिए फैक्ट है, तथ्यात्मक है, ये भी आपका रियल हो गया। डेमोन्स्ट्रेबल जिसको प्रमाणित किया जा सकता है, जिसको डेमोन्स्ट्रेट किया जा सकता है। डेमोन्स्ट्रेट करना यानी किसी चीज की तरफ इशारा करना, इंगित करना, तो जिसकी तरफ इशारा करके समझाया जा सकता है वो डेमोन्स्ट्रेबल हो गया। नॉन फिक्शनल, फिक्शनल का मतलब होता है अज्यूम्ड, अनरियल। नॉन फिक्शनल का मतलब क्या हो जाएगा, जो आपका बेसिकली जो गैर कथात्मक है, यानी कि जो रियल है, कथात्मक या अनरियल होता है। अगला आपका वर्ड है प्रूडेंस, और प्रूडेंस का मतलब होता है नॉलेज, प्रूडेंस का मतलब होता है समझ, आपकी समझ। So the quality of being wise in practical matters, practical matters में विवेक आपका दिख रहा है, वाइज आप हैं। प्रूडेंस बहुत सिंपल वर्ड है, प्रूडेंस थोड़ा सा याद रखेंगे इसको। प्रूडेंस यानी कि वाइज, वाइज यानी कि बुद्धिमत्ता, विवेकशीलता, ठीक है। तो the quality of being wise in practical matters, practical matters में आप वाइज है, समझदार है, समझदारी है आपकी। एंटोनिम देखेंगे, रेकलेसनेस, यानी कि रेकलेस होने का मतलब है लापरवाह होना। लाप, उसमें अगर नेस लगा देते हैं तो रेकलेसनेस का मतलब हो जाता है लापरवाही। ऐसे ही रैशनेस, रैश का मतलब भी होता है लापरवाह, नेस लगा दिया तो लापरवाही। केयरलेस का मतलब भी होता है लापरवाह, नेस लगा दिया तो लापरवाही या बेपरवाही। हेडलेस का मतलब भी होता है लापरवाह, नेस लगा दिया तो यानी कि वही लापरवाही, बेपरवाही, उपेक्षा। अगला आपका वर्ड है कोलोजल। कोलोजल का मतलब होता है कोई चीज जो बहुत बड़ी है, ह्यूज, लार्ज, तो एक्सट्रीमली लार्ज, बहुत बड़ी है, विशाल है, उसी को बोल देते हैं कोलोजल। तो कोलोजल यानी कि बहुत बड़ी, ह्यूज है, लार्ज है, एक्सट्रीमली लार्ज, ठीक है। सो, कैसे याद रखेंगे, कोल जो है वो विशाल भंडार से निकाला जाता है, बड़ी बड़ी खान से निकाला जाता है। तो कोल बड़ी खान, कोल विशाल, कोल विशाल, कोल विशाल, कोलोजल, कोल विशाल, कोल विशाल यानी कोलोजल यानी बड़ा, ठीक है, ऐसे करके याद रखेंगे। एंटोनिम देखेंगे, टाइनी, टाइनी का मतलब होता है छोटा, बहुत छोटा सा, मिनी स्कूल भी बोलते हैं इसके लिए वर्ड होता है, अच्छा वर्ड है, इसको भी हाईलाइट कर लेंगे। मिनी स्कूल, मिनी स्कूल का मतलब ही क्या होता है, छोटा सा, जो स्क्रू होते हैं ना छोटे छोटे वैसा, सो स्क्रू से स्कूल याद रख लेंगे, ठीक है। और वैसे भी मिन से याद रख लेंगे, मिन स्कूल, ठीक है। उसके अलावा पनी, पनी का मतलब भी होता है बहुत छोटा सा, छोटा सा, पन, पन बहुत छोटा वर्ड है देखो, ठीक है। माइक्रोस्कोपिक, जिसको माइक्रोस्कोप से देखा जाए तो अगेन सूक्ष्म हो जाएगा। एक है इनफिनिटिजिमल, देखो इनफाइनाइट लेवल पे अगर कोई चीज है तो बहुत छोटी है, तो वही इनफिनिटिजिमल का मतलब है जो बहुत अल्प है, बहुत है, अत्यल्प जिसको हम बोल देते हैं, बहुत छोटी। अगला आपका वर्ड है स्टर्न। स्टर्न का मतलब होता है भाई जो एक स्ट्रिक्ट पर्सन है, जो कुछ ही चीज को लेके बड़ा स्ट्रिक्ट है और वो अपनी चीजें मनवा के ही रहेगा। तो स्टर्न यानी कि स्ट्रिक्ट, स्टर्न यानी कि स्ट्रिक्ट, स्टर्न यानी कि strict and severe, strict and severe. तो यह स्टॉर्म जो है वो जोरदार था, स्टॉर्म, स्टर्न, स्टॉर्म, स्टर्न, तो स्ट्रिक्ट था स्टॉर्म, स्ट्रिक्ट था स्टॉर्म, तो स्टर्न, स्टॉर्म, स्टर्न, स्टॉर्म, ऐसे करके याद रख सकते हैं।
आगे अगला वर्ड है, इसके लिए antonyms अगर देखेंगे तो पहला वर्ड है लीनियंट। लीनियंट का मतलब होता है जो चीजों को लेके बहुत नरम है, सौम्य जिसको बोल देते हैं। एक जेंटल, जेंटल तो समझते हैं जेंटलमैन होता है, बड़ा सभ्य सा आदमी है, कोई चीज़ को लेके स्ट्रिक्ट नहीं है, हर चीज़ में अपना मतलब ऐसे दिखाने को तैयार है कि हाँ भाई ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। एक होता है टॉलरेंट, जो चीज़ों को सहले, सहनशील, टॉलरेंट। अक्सर करके आपने ये वर्ड सुना होगा, सामाजिक केसेस में बहुत बोलते हैं कि यहाँ पे भाई इंटॉलरेंस है। इंटॉलरेंस का मतलब है कि जो कोई सहनशीलता खत्म हो गई है, असहनशील लोग हो जाते हैं तो इंटॉलरेंस हो जाती है। बाकी <coughs> अगर कोई टॉलरेंट है तो वो बड़ा सहनशील है। आगे है मर्सीफुल। मर्सीफुल का मतलब होता है क्या? दयालु, बहुत दयालु है। क्लेमेंट, क्लेमेंट का मतलब भी क्या होता है? उदार, दयालु। यहीं से एक वर्ड बनता है क्लेमेंसी, जिसका मतलब होता है उदारता, लीनियंसी, ठीक है। लीनियंट भी आपका इसमें है ही शुरू में, यहाँ से लीनियंसी बनता है, यहाँ से क्लेमेंसी बनता है। काइंड, काइंड का मतलब होता है भाई दयालु, काइंडनेस का मतलब हो जाता है दयालुता, ठीक है। आगे देखेंगे, अगला आपका वर्ड है क्लैंडस्टाइन। क्लैंडस्टाइन का मतलब होता है कोई हिडन या सीक्रेट मीटिंग या कोई हिडन अपनी तरफ से किया गया कोई प्लान। तो क्लैंडस्टाइन को कैसे याद रख लेंगे? सीक्रेट तरीके से कोई काम किया गया तो क्लैंडस्टाइन। क्लैंडस्टाइन को plan this time, plan this time, so done secretly, कोई चीज सीक्रेटली प्लान करके गुप्त रूप से की गई, तो plan this time, plan this time. और कैसे प्लान करना है? Secretly, plan this time secretly. अब की बार सीक्रेटली प्लान करो, plan this time secretly. So clandestine यानी कि सीक्रेट, क्लैंडस्टाइन यानी कि सीक्रेट, कोई भी चीज जो सीक्रेट रूप से की गई है, जो एकदम गुप्त रूप से की गई है। इसके antonyms अगर आप देखोगे तो पहला एंटोनिम आपको दिखेगा यहाँ पर ओवर्ट। ओवर्ट का मतलब क्या है? स्पष्ट, एकदम क्लियर। एक आपको एंटोनिम दिखेगा ऑनेस्ट। ऑनेस्ट का मतलब क्या होता है? ईमानदार। ओवर्ट का मीनिंग कैसे याद रखोगे? देखो जो एक होता है जैसे ओवर, ओवर का मतलब होता है किसी के ऊपर, और ऊपर अगर कोई है तो इसका मतलब है वो कैसा होगा? स्पष्ट होगा, तो ओवर्ट को वहीं से याद रख लेंगे। ऑनेस्ट तो बहुत सिंपल है, ठीक है। एबव बोर्ड, एबव बोर्ड का मतलब ऑनेस्ट। एबव का मतलब भी क्या होता है? ऊपर, और जो ऊपर है वो साफ सुथरा है, साफ दिखेगा, तो एबव बोर्ड हो गया, बोर्ड के ऊपर है, ठीक है। आगे देखोगे अनक्लासिफाइड, जिसको किसी वर्ग में बांटा नहीं गया है तो वो साफ है, स्पष्ट है, तो क्लासिफाई नहीं किया गया है। अनकंसील्ड, जिसको छुपाया नहीं गया है, वो एकदम कंसील करने का मतलब होता है छुपाना, तो कौन सील कर गया, कौन सील कर गया, कौन सील कर गया, यानी कौन छुपा गया।
तो कंसील यानी कि छुपाना, और अनकंसील्ड है इसका मतलब है जिसको छिपाया नहीं गया है, तो इसका मतलब है जो क्लियर है एकदम, ठीक है। आगे देखेंगे, अगला आपका वर्ड है प्लेसिड। प्लेसिड का मतलब क्या होता है भाई? प्लेसिड, प्लेसिड बहुत सिंपल वर्ड है, इसका मतलब होता है शांत, एकदम शांत, जहां पे चीजें एकदम शांत है, नॉट मतलब कोई व्यक्ति बड़े शांत नेचर का है, उसको आसानी से आप एक्साइट नहीं कर सकते हो, उसको आप अनॉय नहीं कर सकते हो, परेशान नहीं कर सकते हो, क्योंकि उसके नेचर में, बेसिक नेचर में शामिल है कि वह बंदा कैसा रहता है, शांत रहता है, प्लेसिड है। सो प्लेसिड यानी कि ऐसा प्लेस जहां बहुत शांत माहौल हो, placid, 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 शांत शांत शांत, ऐसे याद रख लेंगे, है ना। एंटोनिम देखेंगे तो क्या हो जाएगा, एंग्री यानी कि गुस्सा होगा व्यक्ति, तो एंटोनिम हो गया। एक है एजिटेटेड, एजिटेटेड का मतलब भी क्या होता है, बेचैन है, चीजों को लेके बड़ा बेचैन है, उसको चैन नहीं पड़ रहा है, एजिटेशन है उसके अंदर। तो आप देखोगे एक वर्ब होती है आपकी एजिटेट, एजिटेट का मतलब क्या है, किसी को उकसाना। हेजिटेशन खत्म करने के लिए एजिटेशन कर देते हैं लोग, हेजिटेट ना हो इसीलिए एजिटेट हो गया, हेजिटेट ना हो इसीलिए एजिटेट हो गया, ऐसे याद रख लेंगे, ठीक है। उक-, उकसा दिया उसको। एंक्सियस, एंक्सियस का मतलब है चिंतित, वरिड, एकदम गुस्सा आ रहा है उसको, परेशान है। एक है perturbed, disturbed, perturbed, disturbed, perturbed, disturbed, perturbed, disturbed, दोनों एक जैसे वर्ड है, दोनों का एक जैसा मीनिंग होता है। अनईजी, जो आसान ना हो, एकदम इजी, मतलब हम बोलते हैं ना, कोई अगर बहुत ज्यादा गुस्सा कर रहा है, उकस, उकस रहा है, तो हम बोल देते हैं मैं easy man, easy, easy, easy का मतलब है शांत हो जाओ। और अनईजी का मतलब हो जाएगा जो अस्थिर है, जो शांत नहीं है, तो अनईजी। तो परटर्ब्ड का मतलब क्या हो गया भाई, चिंतित। तो परटर्ब्ड को कैसे याद रखेंगे, disturbed, disturbed, perturbed, disturbed, perturbed, disturbed, perturbed, ऐसे करके, है ना। एंक्सियस चिंतित, एजिटेटेड चिंतित और एंग्री भी चिंतित। आगे देखेंगे, अगला आपका वर्ड है ऑफन। बहुत सिंपल है, एडजेक्टिव नहीं एडवर्ब होता है ऑफन, ठीक है। ऑफन क्या है, एक एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी होता है, इंडेफिनिट फ्रीक्वेंसी, मेनी टाइम्स, अक्सर, बहुत ज्यादा कोई काम होता है जो अक्सर। सिंपल वर्ड है, ग्रामर में हम बहुत बार पढ़ रहे होते हैं। इसके एंटोनिम क्या हो जाएंगे, ग्रामर में पढ़ते हैं सेल्डम, बहुत कम। स्पोराडिकली, स्पोराडिकली का मतलब है, देखो एक वर्ड होता है स्पोराडिक, स्पोराडिक का मतलब होता है कोई काम जो कभी कभार हो, बहुत रेयरली हो। इनफ्रीक्वेंटली, फ्रीक्वेंटली का मतलब बार बार हो रहा है, इनफ्रीक्वेंटली का मतलब बहुत कम, ओकेजनली बहुत कम हो, ठीक है। तो ये सारे वर्ड्स आपको याद रखने हैं, बहुत सिंपल है, बस स्पोरेडिकली इसमें थोड़ा सा अच्छा वर्ड है, इसको याद रख लेंगे। नेक्स्ट, अगला आपका वर्ड है इंसॉल्वेंट। इंसॉल्वेंट, इंसॉल्वेंट का मतलब क्या होता है, इंसॉल्वेंट इसका मतलब होता है करप्ट, मतलब करप्ट नहीं, मतलब bankrupt, not corrupt. Insolvent का मतलब होता है एक तरीके से दिवालिया आदमी। अब कैसे याद रखोगे भाई, देखो एक वर्ड आप इसको इंसॉल्वेंट को अलग अलग अगर ब्रेक करके देखो तो इन अलग हो गया और सॉल्वेंट अलग हो गया, ठीक बात है। अब सॉल्वेंट में से आपको क्या दिखाई दे रहा है, सॉल्व।
जिसके पास पैसा होगा वो सब कुछ सॉल्व कर देगा। भाई पैसे से आपकी सारी समस्याएं सॉल्व हो जाती हैं, और अगर सॉल्व नहीं कर पा रहे हो तो आप कैसे हो? इंसॉल्वेंट हो। इन किसी शब्द को क्या बना देता है? नेगेटिव। तो इंसॉल्वेंट का मतलब हो जाएगा जो समस्याओं को सॉल्व ना कर पाए। तो जो दिवालिया हो जाते हैं वह अपनी समस्याओं का समाधान नहीं कर पाते हैं, इसलिए उनको इंसॉल्वेंट बोल देते हैं। याद रह, रह जाएगा। तो इंसॉल्वेंट यानी जो अपनी समस्याओं का समाधान ना कर पाए, यानी कि जिनके पास पैसा ना हो, not having enough money to pay what you owe. जो भी आपके पास उधारी है उसको आप दे नहीं पा रहे हैं, इसका मतलब आप इंसॉल्वेंट हैं। तो इतने सालों से रेंट नहीं दे रहे हैं, दिवालिया हो, तो ऐसे याद रख सकते हैं। बाकी मैंने जो बताया वो तरीका ज़्यादा अच्छा है ना। अगला देखेंगे एफ्लुएंट। एफ्लुएंट इसका एंटोनिम है। एफ्लुएंट का मतलब होता है भाई पैसे वाला, बहुत पैसा हो जिसके पास। एफ्लुएंट, एफ्लुएंट यानी कि धनी, रिच। रिच का मतलब भी क्या होता है भाई? धनी, सभी जानते हैं। प्रॉस्परस, जो बिल्कुल एकदम फल रहा फूल रहा है, समृद्ध है, उसको प्रॉस्परस बोल देते हैं। वेल्थी, जिसके पास में बहुत सारी वेल्थ है, बहुत सारा पैसा है, वो वेल्थी कहलाएगा। ऑप्यूलेंट, ऑप्यूलेंट का मतलब भी क्या होता है? धनी, वेल्थी। आगे देखेंगे एक अगला वर्ड है आपका स्टेबल। और स्टेबल का मतलब होता है स्थिर। जब लोग स्थिर हो जाते हैं तो उनको स्टेबल बोल देते हैं। आसान वर्ड है, कोई ट्रिक नहीं चाहिए। फिक्स्ड और steady, not likely to move, change और फेल, स्टेबल है। तो स्टेबल यानी स्थिर, सिंपल वर्ड है। antonyms देखेंगे, इसका एंटोनिम आ जाता है फिकल। फिकल का मतलब है जो इधर उधर फिकता रहता है, फिकता रह रहा है, यानी कि एक जगह पर टिक नहीं पा रहा है, तो फिकल का मतलब क्या हो जाएगा? जो चंचल है बहुत, जो फिकता रहता है, फिक, ऐसे याद रख लेंगे। सेकी, अभी शुरुआत में ही नहीं, सेकी, सेक एक वर्ब होती है, ठीक है, सेक। और सेक अगर एक वर्ब है, इसका मतलब होता है किसी चीज को हिलाना, खास करके इस टाइप से जब हम किसी चीज को हिलाते हैं, जैसे मान लीजिए ये मोबाइल आपके पास है और अगर आप इस मोबाइल को सेक कर रहे हो तो ये क्या कर रहे हैं? हिला रहे हैं, ठीक है, हिलाना। किसी चीज को जब इस तरीके से हम ऐसे हिलाते हैं तो हम कहते हैं सेक कर रहे हैं। तो सेकी का मतलब है कोई व्यक्ति जो इस तरीके से हिल रहा है, मतलब अपनी बात पर टिका नहीं है, स्थिर नहीं है, तो उसको बोल देते हैं सेकी। एक है वोलाटाइल। वोलाटाइल का मतलब है जो स्थिर ना हो। अब जैसे आपने घर में टाइल्स लगी देखी होंगी और उनमें से कुछ टाइल बड़ी अच्छी लगी होती है, वो उनको आवाज़ नहीं करती हैं, लेकिन कुछ टाइल ऐसी हो जाती हैं जो सही से स्थिर नहीं होती हैं, हिलती हैं, और जो टाइल हिलती है वो आवाज़ करती हैं। तो वोलाटाइल, बोलने वाला टाइल, बोलने वाला टाइल कैसा होता है? अस्थिर होता है। वोलाटाइल यानी कि बोलने वाला टाइल यानी कि अस्थिर, जो स्थिर ना हो। जो स्थिर है वो तो बोलेगा ही नहीं, हिलेगा नहीं, आवाज नहीं करेगा। जो स्थिर नहीं है वही आवाज करता है, उसी को वोलाटाइल बोल सकते हैं। आगे देखेंगे, एक है आपका कैप्रीसियस।
कैप्रीसियस, कैप्रीसियस को आप याद रखेंगे छपरीसियस। और जो छपरी लोग होते हैं बाइक लेके इधर उधर घूमते रहते हैं, वो एक जगह पे तो रुकते नहीं है। तो कैप्रीसियस यानी कि छपरीसियस, तो कैप्रीसियस फिकल, अनस्टेबल, जो अनस्टेबल है, नौकरी वोकरी जिनकी नहीं लगी है, उनको छपरीसियस यानी कैप्रीसियस बोल सकते हैं। तो कैप्रीसियस से छपरीसियस, कैप्रीसियस से छपरी, मतलब छपरीसियस से कैप्रीसियस को आप याद रख सकते हैं, याद रहेगा भाई। आगे एक है आपका एवेनेसेंट। एवेनेसेंट का मतलब होता है जो क्षणिक चीज होती है, जो एक क्षण टिकती है, उसको एवेनेसेंट बोल देते हैं, ठीक है। सो एवेनेसेंट यानी कि बहुत क्षण के लिए टिके। अगला आपका वर्ड है स्नियर। स्नियर, स्नियर एक वर्ब होती है जिसका मतलब होता है किसी का मजाक उड़ाना, उपहास करना, मजाक उड़ाना। टू स्माइल और speak in a mocking manner. Mocking क्या है? यानी मजाक उड़ाने वाला मैनर, मजाक उड़ाने के लिए किसी का कुछ करना। तो आपको याद कैसे रहेगा ये? ये भाई याद है अश्नीर ग्रोवर, ये शार्क टैंक इंडिया में आए थे, ये सबका मजाक उड़ाते थे। कोई बढ़िया सा बिजनेस प्लान लेके आए और ये कहते थे भाई कर क्या रहा है तू, कर क्या रहा है, तो ये बड़ी जल्दी से मजाक उड़ा देते, भाई क्या कर रहा है तू, है ना। ये इनका मीम बड़ा फेमस चला होगा, आपने देखा होगा। सो असनीर, असनीर किसी का भी क्या करते हैं, मजाक उड़ाते हैं। तो स्नीर करने का मतलब क्या हो जाएगा, मजाक उड़ाना, याद रहेगा भाई। सो असनीर से स्नीर याद रख लेंगे, असनीर से स्नीर याद रख लेंगे। सो असनीर क्या करते थे, मजाक उड़ाते थे, और यही ये स्नीर का मीनिंग है। एंटोनिम क्या हो जाएंगे इसके, लाउड। लाउड का मतलब होता है भाई प्रशंसा करना, लाउड आपका वर्ब है। इसी से आपका एक एडजेक्टिव बनता है लाउडेटरी। लाउडेटरी का मतलब है जो प्रशंसा करे, कोई भी स्टेटमेंट हो सकता है, कोई पत्र हो सकता है, कोई शब्द हो सकते हैं। लाउडेटरी, लाउडेटरी वर्ड्स प्रशंसा करने वाले शब्द, लाउडेटरी लेटर प्रशंसा करने वाला पत्र, ठीक है। एक आपका एडजेक्टिव बनता है लाउडेबल, जिसकी प्रशंसा की जाए, ठीक है। एक आपका एडजेक्टिव बनता है लाउडिंग, जो व्यक्ति प्रशंसा कर रहा हो। और एक आपका बनता है लाउडेड, वो व्यक्ति जिसकी प्रशंसा की गई है। आगे प्रेज तो जानते हैं, तारीफ, है ना। चीयर करना, चीयर लीडर्स आती है ना आईपीएल में देखा होगा, यो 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 डांस करती हैं चीयर लीडर्स, तो चीयर करती हैं वो अपनी टीम को उत्साहित करती हैं भाई साहब। हेल, आपने बार बार एक मीम सुना होगा, ऑल हेल लॉर्ड रिंकू। जब रिंकू सिंह ने पांच छक्के मारे थे तो ये मीम बहुत जगह चला, all hail Lord Rinku, all hail Lord Rinku, यानी कि सभी लॉर्ड रिंकू की तारीफ करो। हेल का मतलब क्या होता है, स्वागत करना, तारीफ करना। ऑल हेल, ऑल हेल यानी कि सभी स्वागत करो, सभी ताली बजाओ। तो जब किसी का welcome करना होता है तारीफ करने के साथ साथ, तब हम कहते हैं ऑल हेल, सभी तारीफ करो। अप्लाउड तो हो ही गया, जैसे लाउड आपका तारीफ करना होता है वैसे ही अपलाउड भी आपका तारीफ करना होता है। इसी की नाउन फॉर्म होती है अप्लाउज, ठीक है। आगे देखेंगे, अगला आपका वर्ड है एक्सेप्ट। एक्सेप्ट का मतलब होता है स्वीकार करना, बहुत सिंपल वर्ड है भाई, एक्सेप्ट, स्वीकार करना। तो एग्री टू रिसीव और अंडरटेक समथिंग ऑफर्ड, किसी चीज को रिसीव करने के लिए स्वीकार कर लेना, बेसिकली सिंपल है स्वीकार करना, इसीलिए नो ट्रिक।
एंटोनिम क्या बनेंगे? डिक्लाइन कर दिया यानी कि मना कर दिया, डिनाई कर दिया अगेन मना कर दिया। एक्सपेल करने का मतलब है किसी को बाहर निकाल देना, एक्सेप्ट करने का मतलब है किसी को अंदर ले लेना। तो एक्सपेल यानी बाहर निकाल देना, खास करके क्लास से, यूनिवर्सिटी से, कॉलेज से जब स्टूडेंट्स को निकाला जाता है तो उनको एक्सपेल किया जाता है। रिजेक्ट करने का मतलब है अस्वीकार कर दिया, और रिफ्यूज करने का मतलब भी क्या है? इनकार कर देना। स्मार्ट vocabulary जो हमारी vocab संजीवनी की खास बात है। तो देखो ईडियम्स रिलेटेड टू एक्सेप्ट, स्वीकार करने से रिलेटेड ईडियम्स। अबाइड बाई का मतलब है टू एक्सेप्ट विदाउट ऑब्जेक्शन, स्वीकार कर लेना बिना ऑब्जेक्शन करे। एक है बाई इनटू, बाई इनटू का मतलब है टू एग्री विथ और एक्सेप्ट एज वैलिड, स्वीकार कर लेना जैसे देखा वैसे ही। एक है पे प्ले बॉल, प्ले बॉल का मतलब होता है to accept to do something what someone wants और सेज, जो सामने वाला हमसे चाह रहा है वही, तो प्ले बॉल स्वीकृति दे देना, ठीक है। अगला आपका वर्ड है रिवॉल्टिंग, रिवॉल्ट करना भाई, रिवॉल्ट कर दिया यानी कि आंदोलन कर दिया, रिवॉल्टिंग यानी आंदोलन करता हुआ कह सकते हैं, एक्सट्रीमली अनप्लेजेंट। जो रिवॉल्ट कर रहा है वो घृणाजनक है, वो आंदोलनकारी है, वो आपको अनप्लेजेंट लगेगा, रिवॉल्ट कर रहा है क्योंकि वो रिवॉल्टिंग है। तो जब जनता नफरत करती है तब रिवॉल्ट होता है, जब जनता नफरत करती है तब रिवॉल्ट होता है। तो हमेशा ये सरकारों को ध्यान रखना चाहिए कि किसी हद, इस हद तक ना गिर जाएं कि जनता को रिवॉल्ट करना पड़े। तो ठीक है, बाकी ज़्यादा बात नहीं करूंगा इस मैटर पे। अट्रैक्टिव का मतलब क्या होता है भाई? आकर्षक। कैरिस्मेटिक, देखो अट्रैक्टिव सिंपल वर्ड है, कैरिस्मेटिक का मतलब क्या होता है? जिसमें बहुत जो कैरिश्मा हो। करिश्मा कपूर देखिए, करिश्मा कपूर बड़ी मनमोहक थी, आपने वो गाने तो सुने होंगे ना, राजा हिंदुस्तानी मूवी देखी है, परदेसी परदेसी जाना नहीं जाना नहीं, मुझे छोड़ के मुझे छोड़ के, इतनी आकर्षक है, बहुत आकर्षक लगती है उस मूवी में। तो कैरिस्मेटिक यानी करिश्मा कपूर से याद रखेंगे, तो करिश्मा मैं जो है। फैसिनेटिंग, जो फैसिनेट करे, आकर्षित कर, आकर्षित करे आपको। एक है चार्मिंग, जिसके अंदर चार्म हो, जिसके अंदर चार्म जो कहते हैं ना, उसके अंदर एक अलग ही मनमोहक कोई क्वालिटी है। आगे देखेंगे, अगला आपका वर्ड है सेट। सेट वर्ब होती है, बहुत आसान है, छिपना होता है इसका मतलब, ठीक है। To go down below the horizon, अस्त होना या छिपना। सूर्य, sun sets in the west, सुना है ना, सूर्य, सूरज वहीं पे छिपता है, तो सूर्य जब अस्त होता है तो सेट कहते हैं इसको। एंटोनिम देखेंगे, राइज का मतलब उठना, उगना, सूरज राइज करता है ईस्ट में आपका, ठीक है। असेंड, असेंड का मतलब ऊपर जाना, अराइज का मतलब भी निकलना होता है, ग्रो का मतलब बढ़ना होता है, एडवांस का मतलब आगे जाना। ये सब आपके पॉजिटिव नेचर के हैं। सेट का मतलब डूबना होता है, तो वो नेगेटिव नेचर।
भाई ये थी आपकी पूरी क्लास, एक पूरा कंप्लीट पेज पढ़ाया आज, आधे पेज को नहीं, हमने पूरे पेज को कवर करा और मुझे उम्मीद है कि आपको क्लास अच्छी भी लगी होगी। और अगर क्लास अच्छी लगी है तो भाई वीडियो को शेयर जरूर करें। हमारा जो दूसरा चैनल है प्रशांत सोलंकी इंग्लिश, उसको जरूर सब्सक्राइब करें। Vocab Wonders पे सारी क्लासेस देखें, साथ ही साथ में रैंकर्स गुरुकुल पे आज दो बजे से जो क्लास शुरू हो रही है आपकी, उसमें सभी बच्चे जरूर आएँ। आज के लिए रखूंगा सिर्फ इतना ही। बाकी भाई आप लोगों ने अगर अब तक हमारे इंस्टाग्राम वगैरह, इंस्टाग्राम हैंडल वैसे हमने चेंज कर दिया है तो प्रशांत सोलंकी इंग्लिश करके है, उसको ज्वाइन कर लेना। क्लास पीडीएफ वगैरह के लिए इंग्लिश बाय prashant sir और Vocab Wonders को जरूर ज्वाइन कर लें। आज के लिए इतना ही, बाकी मिलेंगे अगली क्लास में। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।